इस tutorial में हम ये चार बड़े ही सिंपल से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये कहता है choose the correct option and justify your answer. देखो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि nine secant square A minus nine tan square A, इसकी वैल्यू क्या होगी ये फाइंड आउट करनी है। देखो एक चीज़ तो पहले पता चल रही है कि इन दोनों में नाइन कॉमन है, तो नाइन को बाहर निकाल लो, अंदर बच जाएगा secant square A minus tan square A. अब अब अगर आपको ये आइडेंटिटी याद है कि सीकेंट स्क्वायर ए कितना होता है, one plus tan square A, right, ये इतना होता है। अगर आपको ये आइडेंटिटी याद है तो आप इस आइडेंटिटी को डायरेक्ट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो secant square is equal to one plus tan square A, मतलब secant square A minus tan square A is equal to one. आप इसको थोड़ा इलेबोरेट करके लिखना चाहते हो तो आप ऐसे ही लिख लो, one plus tan square A हो गया इसकी जगह, माइनस टेन स्क्वायर ए हो गया, तो ये आइडेंटिटी यूज़ कर ली हमने, tan square A tan square A cut गया, तो nine into one nine is the answer. अब अगर आपको ये आइडेंटिटी नहीं याद आती तो आप क्या करोगे? उस केस में आपके पास ऑल्टरनेट अप्रोच ये होती है कि आप चीज़ों को साइन और कॉस में कन्वर्ट करके सॉल्व करने की कोशिश करो। 90% केसेस में आपका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। जैसे मैं इसी स्टेप से आगे चल पड़ता हूँ, तो nine into secant one over cos होता है, तो ये हो गया one over cos square A, ठीक है, स्क्वायर है तो स्क्वायर हो गया, माइनस ये हो गया sine square A over cos square A, इतना हो गया, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा, यानी कि नाइन और नीचे कितना हो गया cos square A, LCM cos square A हो गया, ऊपर हो गया one minus sine square A, ठीक है, ऊपर वन माइनस साइन स्क्वायर हो गया, वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है कॉस स्क्वायर ए, तो यानी कि ये हो गया nine cos square A over cos square A, तो ये कट गया which is equal to nine, और फिर से वही आंसर आ गया, यानी कि B is the answer, right. तो जस्ट इन केस आइडेंटिटीज नहीं याद आती तो आप साइन कॉस में कन्वर्ट करके उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, मोस्ट ऑफ द केसेस में आपके क्वेश्चन हमेशा सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। अब ये सेकंड पार्ट की स्टेटमेंट है और इसको मुझे सिंप्लीफाई करना है। तो देखो मुझे इसको देखते ही कुछ खास समझ में नहीं आ रहा कि मुझे क्या करना है, तो मैं फिर से अपने back to basics, one plus sine theta over cos theta, सबको साइन कॉस में कन्वर्ट कर रहा हूँ, plus secant one over cos theta, और यहाँ वन प्लस कॉट क्या होता है cos theta over sine theta, और कोसीकेंट का इन्वर्स होता है साइन, तो ये हो गया वन ओवर साइन थीटा, ठीक है। इस पार्ट को सॉल्व करते हैं तो ये मेरे पास कितना आ गया, इसमें एलसीएम आ गया कॉस थीटा, और यहाँ पे cos theta plus sine theta plus one, ये इतना आ गया। और इस तरफ साइन थीटा एलसीएम आ गया, तो यहाँ कितना आ गया, sine theta plus cos theta minus one. तो इन दोनों में अब सिमेट्री है, मैं एक स्टेप और आगे लिख देता हूँ, इसको भी मैं लिख देता हूँ से sine theta plus cos theta, ठीक है। पहले साइन लिख दिया, बाद में कॉस प्लस वन, क्योंकि यहाँ पे भी साइन फिर कॉस था, तो जस्ट सिमेट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इसको दोबारा लिख दिया है और कुछ नहीं किया मैंने इसमें, और इसको भी मैं दोबारा लिख देता हूँ। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो sine theta plus cos theta और यहाँ पे भी sine theta plus cos theta, फिर उसके बाद वन और यहाँ पे भी वन, तो इसको आप इसके साथ कंपेयर कर सकते हो कि ये a plus b into a minus b इस फॉर्म का हो गया, और ए की जगह क्या है, sine theta plus cos theta. इसको अगर मैं पूरे को ब्रैकेट में डाल लूँ तो कोई हर्ज नहीं है, इसको भी पूरे ब्रैकेट में डाल लूँ तो कोई हर्ज नहीं है। तो ये पूरी टर्म मेरी ए हो गई और बी की जगह क्या है मेरे पास वन, तो इसको मैं फॉर्मूला लगा सकता हूँ a square minus b square. तो बेसिकली मैं सिंप्लीफाई करता जा रहा हूँ जितना मैं सिंप्लीफाई कर सकता हूँ, ठीक है। तो a square minus b square का फॉर्मूला लगाऊँ तो ए की जगह है sine theta plus cos theta, इसका होल स्क्वायर हो गया माइनस वन का square is one divided by नीचे मेरे पास आ गया sine theta into cos theta, ठीक है। ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे थे, न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो गया, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई हो गया। देखो इसको करने का फ़ायदा क्या है, मुझे एक आइडेंटिटी पता है कि sine square theta plus cos square theta one होता है, और मुझे पता है कि वो मुझे यहाँ से मिल जाएगी, राइट। तो इसको मैं फर्दर सॉल्व करता हूँ तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, a plus b whole square, यानी कि sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, सिर्फ मैंने इसका स्क्वायर खोला है, माइनस वन डिवाइडेड बाय नीचे sine theta into cos theta, ठीक है। ये मल्टीप्लाई होते हैं, देखो डॉट नॉर्मली इस तरह की टर्म्स में हम बीच में डॉट भी डाल देते हैं या कुछ भी नहीं डालते, उसका मतलब मल्टीप्लिकेशन होता है, ठीक है। अब sine square theta plus cos square theta कितना होता है, वन, ठीक है, plus two sine theta cos theta minus one over sine theta cos theta. One के साथ वन कट गया तो बचा कितना मेरे पास, two sine theta cos theta over sine theta cos theta. Sine theta के साथ साइन थीटा कट गया, कॉस थीटा के साथ कॉस थीटा कट गया, is equal to two is the answer. तो यानी कि सेकंड पार्ट का आंसर क्या है, सी टू, राइट। मैं फिर से बता देता हूँ, देखो जब कुछ समझ में ना आए तो चीज़ों को साइन कॉस में कन्वर्ट करना शुरू कर दो और फिर बेसिक आइडेंटिटीज़ जो भी आपको याद है उनको लगाना शुरू करो, जितना मैक्सिमम सिंप्लीफाई कर सकते हो उसको करते जाओ।
मोस्ट ऑफ द केसेस में आप किसी ना किसी रिजल्ट पे ज़रूर पहुंच जाओगे। कोई कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जिसमें कुछ स्पेशल ट्रिक्स लगाने पड़ते हैं, वो फिर प्रैक्टिस के साथ साथ आपको समझ में आ जाता है कि कैसे करना है। अब नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। सो नेक्स्ट है secant A plus tan A into one minus sine A, इसकी वैल्यू इनमें से किसके बराबर होगी। तो इसको भी मैं वैसे ही करता हूँ। वैसे तो मुझे पता है कि सीकेंट और टैन के बीच में एक आइडेंटिटी होती है, लेकिन फिर भी मैं क्या करता हूँ, मैं इनको साइन और कॉस में कन्वर्ट करता हूँ। तो ये हो जाएगा one over cos A plus ये हो जाएगा sine A over cos A, ठीक है, और यहाँ वन माइनस साइन ए को मैं ऐसे ही रख देता हूँ। ओके, यहाँ पे कॉस ए मेरा एलसीएम आ गया, तो ऊपर कितना आ जाएगा वन प्लस साइन ए, ठीक है, और यहाँ कितना आ जाएगा वन माइनस साइन ए, ठीक है। One plus sine A into one minus sine A, तो A plus B into A minus B, फिर से A square minus B square हो जाएगा, यानी कि one minus sine square A हो जाएगा, ठीक है। A square one square one हो गया, बी स्क्वायर साइन ए का स्क्वायर, तो साइन ए का स्क्वायर साइन स्क्वायर ए होता है, ओवर कितना हो गया मेरे पास कॉस ए। अब मुझे ये पता है कि one minus sine square A क्या होता है, वो होता है कॉस स्क्वायर ए। क्यों मैं यहाँ लिख देता हूँ, क्योंकि sine square A plus cos square A is equal to one होता है, ठीक है। तो अगर मैं कॉस स्क्वायर ए को तो यहीं रखूँ और इसको उधर ले जाऊँ तो ये one minus sine square A हो जाता है, ठीक है। तो one minus sine square A जो है वो कॉस स्क्वायर ए के बराबर होता है, डिवाइडेड बाय कॉस ए। तो cos square A cos A, तो एक कॉस कट गया, तो मेरे पास कितना आ गया कॉस ए। तो इसका मतलब डी इज़ द आंसर. अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, जब मैं ये लिखता हूँ कॉस स्क्वायर ए, इसका मतलब होता है cos A multiplied by cos A, और उसको हम डिवाइड कर रहे हैं कॉस ए से, तो इसलिए एक कॉस ए एक कॉस ए कट गया, ठीक है। तो this is equal to cos A, that's my answer. अब हम इसके लास्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। अब लास्ट पार्ट में मुझे गिवन है one plus tan square A और वन प्लस कॉट स्क्वायर ए, और मुझे फाइंड आउट करना है कि वो इनमें से किसके बराबर है। देखो अब इसमें या तो आप ये आइडेंटिटी लगा लो कि one plus tan square A is equal to secant square A, तो ये मैं लगा के देख लेता हूँ, ये हो जाएगा secant square A over one plus cot square A, मुझे पता किसके बराबर है, कोसीकेंट स्क्वायर ए के बराबर, ठीक है। और अब अगर मैं इसको साइन और कॉस में कन्वर्ट करना चाहूँ तो सीकेंट स्क्वायर ए क्या होता है, one over cos square A multiplied by ये कोसीकेंट स्क्वायर ऊपर जाके कितना आ जाएगा साइन स्क्वायर ए, ठीक है। इसका इनवर्स साइन, इसका इनवर्स कॉस, तो ऊपर साइन स्क्वायर ए नीचे कॉस स्क्वायर ए, तो आंसर कितना आ जाएगा tan square A. Sine square A over cos square A is tan square A, तो यानी कि डी इज द आंसर. लेकिन फिर से वही बात, जस्ट इन केस ना समझ में आए, ये आइडेंटिटीज नहीं समझ में आ रही, तो साइन कॉस में कन्वर्ट कर लो। मैं फिर से कर देता हूँ, तो इसकी जगह मैं इसको लिख सकता हूँ one plus Sine square A over cos square A divided by one plus cos square A over sine square A. तो इसको मैं क्विकली कर रहा हूँ, तो ये ऊपर मेरे पास आ जाएगा cos square A plus sine square A divided by cos square A, ठीक है, और यहाँ पे भी वही आ जाएगा sine square A plus cos square A divided by sine square A. इसकी वैल्यू वन, इसकी value one, sine square A plus cos square A one होता है, तो यानी कि one over cos square A, one over sine square A, तो साइन स्क्वायर ए ऊपर चला जाएगा, तो ये आ जाएगा sine square A divided by cos square A which is equal to tan square A. तो मैं फिर से बार बार रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपको कोई आइडेंटिटी भूल जाती है तो ज़्यादातर आप क्वेश्चंस को साइन और कॉस में कन्वर्ट करके सॉल्व कर सकते हो, एक्सेप्ट कुछ खास क्वेश्चंस में कई बार ऐसा नहीं हो पाता, लेकिन मोस्टली आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर ही लेते हो साइन और कॉस में कन्वर्ट करके। Okay, so that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.